Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Deep Study. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Biography of Muiz-ud-din Baharam, जो दिल्ली सल्तनत के सिक्स सुल्तान थे और इल्तुतमिश के बेटे थे। मुइजुद्दीन बहरम का टाइम पीरियड मई 1240 से 15 मई 1242 तक था। उनका जन्म 9 जुलाई 1212 में हुआ था। उनके पिता का नाम इल्तुतमिश और माता का नाम शाह तुर्कन था, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक की डॉटर थी। उनका रिलीजन सुन्नी इस्लाम था। उनकी मृत्यु 15 अक्टूबर 1240 में 29 साल की उम्र में हो गई थी। उन्हें सुल्तान गढ़ी दिल्ली में दफनाया गया था। इसको एक Graph के थ्रू पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। इल्तुतमिश जो कि दिल्ली सल्तनत के थर्ड सुल्तान थे, मैंने इसके बारे में एक वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे जाकर ज़रूर देखें। वैसे तो उनकी बहुत सारी पत्नियां थी, लेकिन हम यहाँ दो के बारे में पढ़ेंगे। पहली थी शाह तुर्कन और दूसरी थी तुर्कन खातून। शाह तुर्कन के दो बेटे थे, निशारुद्दीन महमूद और रुकुद्दीन फिरोज, और तुर्कन खातून के दो बच्चे थे, रजिया सुल्तान और मुइजुद्दीन बहरम। मुइजुद्दीन बहरम जिनके बारे में हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इल्तुतमिश अपने बड़े बेटे निशारुद्दीन महमूद को सुल्तान बनाना चाहते थे, लेकिन 1229 में उनकी मृत्यु हो गई, जिसके बाद तुर्किश नोबल्स ने इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद रुकुद्दीन फिरोज को नेक्स्ट सुल्तान बनाया। रुकुद्दीन फिरोज के बारे में भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में पढ़ाया था, अगर आपने नहीं देखा है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लीज़ जाकर ज़रूर देखें। रुकुद्दीन फिरोज के सुल्तान बन, बनने के बाद बनाया गया उन्हें सुल्तान, लेकिन वह सुल्तान का पद संभालने में नाकामयाब रहे, जिसके बाद रजिया सुल्तान जो थी वो दिल्ली सल्तनत की फर्स्ट फीमेल रूलर बनी। रजिया सुल्तान का भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने वो भी नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल, लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ जाकर ज़रूर देखें। रजिया ने चार साल तक रूल किया, लेकिन उनके भाई मुइजुद्दीन बहरम ने अपनी उनकी हत्या करवा दी, जिसके बाद दिल्ली के सुल्तान बन गए। Historical Facts, एक बुक है तिबाकत निशारी, जो कि थर्टीन सेंचुरी में एक पर्शियन हिस्टोरियन द्वारा मिनहाज सिराज के द्वारा फारसी भाषा में लिखी गई है। इस बुक में मोहम्मद गौरी से लेकर निशारुद्दीन महमूद तक की सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी गई हैं, जिसके अंदर मुइजुद्दीन बहरम के बारे में भी काफ़ी सारी घटनाओं का जिक्र किया गया है। Early life, Muizuddin Baharam का जन्म 9 अप्रैल 1212 में हुआ। उनके पिता का नाम इल्तुतमिश था और माता का नाम तुर्कन खातून था, जिन्हें कुतुब बेगम के नाम से भी जाना जाता था और वह कुतुबुद्दीन ऐबक की डॉटर थी।
रजिया मुइजुद्दीन बैरम की सिस्टर थी। Accession to throne. जब बहरम की जब मुइजुद्दीन बहरम की जो सिस्टर थी वो भटिंडा में थी, तब मुइजुद्दीन बहरम ने खुद को सुल्तान घोषित कर दिया और 40 चीफ्स, जो तुर्क ए चहलगामी के जो 40 चीफ्स थे, उनकी मदद से। रजिया ने वापस से दिल्ली पर कब्जा करने की कोशिश की अपने पति के साथ, लेकिन ऐसा करने में वो नाकामयाब रहे और मुइजुद्दीन बहरम की जो आर्मी थी उन्होंने रजिया सुल्तान को और अल्तुनिया को अरेस्ट किया और वो वहाँ बंदी बना लिया और उनकी आर्मी ने लुटेरे भेजकर उन दोनों की हत्या करवा दी। लेकिन बहरम शाह तुर्किश चीफ के लिए केवल एक पपिट था। जो तुर्किश नॉवेल्स थे उनके लिए वह सिर्फ एक कठपुतली के रूप में काम करता था। इससे ज़्यादा उसके पास सरकार में उसका अधिक, उससे ज़्यादा कोई शक्ति या प्रभाव नहीं था। इसके बजाय वह एंटरटेनमेंट के लिए, शराब के लिए, इन सब चीज़ों के शौक़ के लिए वो बदनाम था। बैरम शाह की ताजपोशी 21 अप्रैल 1214 को लाल महल में, जो कि दिल्ली में है, वहाँ पर हुई। लेकिन कुछ समय बाद जो 40 चीफ्स थे, तुर्के चहलगामी के जो 40 तुर्किश चीफ्स थे, बहरम शाह से सारी पावर वापस ले ली। उस समय मुहाजुद्दीन दिल्ली के मिनिस्टर थे। इस तरह से उस टाइम पर जो दिल्ली की सरकार थी वो बहुत ज़्यादा उथल पुथल हो गई थी और उस टाइम पर दिल्ली सल्तनत के तीन रूलर बन गए थे। ये जो उस टाइम पर अनरेस्ट का टाइम था, बहुत ज़्यादा अशांति फैली हुई थी और बहुत ज़्यादा उथल पुथल मची हुई थी, उसी टाइम उनकी सेना के जो 40 प्रमुख थे उन्होंने मुइजुद्दीन बहरम को सफ़ेद किले में घेर लिया और उन्हें मार दिया। बैरम शाह की मृत्यु के बाद उनके जो नेफ्यू थे अलाउद्दीन मसूद, जो कि रुकनुद्दीन फिरोज़ के बेटे थे, उनको नेक्स्ट रूलर बनाया गया। आज की वीडियो यहीं तक। Thank you for watching. अगर आपकी मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.